हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel technicalwithsas में। तो दोस्तों D S S triple S S triple S B की तरफ से जो वैकेंसी आई है इंस्ट्रक्टर की, तो उससे जुड़े हुए जो भी आपके मन में सवाल हैं उसको आज हम दूर कर देंगे दोस्तों, क्योंकि जो नोटिफिकेशन यहाँ पर है मैं पूरा आज आप लोगों को समझाने वाला हूँ इस वैकेंसी के बारे में। तो बिना किसी डिले किए हुए चलिए हम इस वैकेंसी के आपको जो है जो भी नोटिफिकेशन में मेंशन किए गए मेन मेन पॉइंट उसके बारे में बताते हैं कि इस वैकेंसी में सिलेबस क्या है, आपका एज रिलैक्सेशन है कि नहीं है, या फिर इस वैकेंसी में जो है एक्सपीरियंस कितना लग रहा है, आईटीआई वाले के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, डिप्लोमा डिग्री वालों के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं इस सेशन की तरफ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, आप वीडियो को आखिरी तक देखेंगे तो आपके सारे जो मन में सवाल उठ रहे हैं सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं जो आपका ये वैकेंसी है। तो यहाँ पर ये वैकेंसी देखिए, यहाँ पर रिलीजिंग टाइम दिया गया है कि नौ तीन दो हज़ार तेईस को रिलीज होगी, फॉर्म फिलअप होंगे और जो इसका लास्ट डेट है सात चार दो हज़ार तेईस तक है। और बात करें यहाँ पर पोस्ट के बारे में दिया गया है, तो दोस्तों यहाँ पर पोस्ट कोड दिया गया है, यहाँ पर देखिए पोस्ट कोड दिया गया है, नेम ऑफ पोस्ट दिया गया है, name of department, group, grade pay दिया गया है, ई डब्ल्यू एस और जो वैकेंसी में सीट है उसकी उसको दिया गया है। दोस्तों बात करें कोड, तो आप कोड याद रखेंगे ताकि जब आपका फॉर्म फिलअप होगा तब आप भरे पाएंगे इसको तो अच्छे से, तभी आप जिस कैटेगरी में भरना चाहते हैं इसी कोड के द्वारा भरेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपका इससे जुड़ा हुआ एक सवाल जो है मेन जो है, यहाँ पर देखिए वैकेंसी जो पोस्ट की, जो पोस्ट का नेम है, यहाँ पोस्ट का नेम है इंस्ट्रक्टर मिल राइट का, ठीक है, मिल राइट का जो है इसके क्या है नेम, डिपार्टमेंट का नेम क्या है, डी टी टी ई है। तो डी टी टी का फुल फॉर्म यहाँ पर department of training and technical education, तो ये डी टी का फुल फॉर्म है। और ये ग्रुप है, ग्रुप किसका है, बी, बी में आ रहा है। और जो ग्रेड है आपकी बयालीस सौ है। और ई डब्ल्यू एस की बात करें एक सीट है, और you R O B C सब के लिए देखिए यहाँ पर सीटें मेंशन की गई हैं। तो दोस्तों ये जो है आपको, आप लोग खुद पढ़ लेंगे अच्छे से कि ये यहाँ पर आपको पोस्ट का नाम दिया गया है, वैकेंसी का नाम दिया गया है और कितनी वैकेंसी किस मतलब कि वर्ग के लिए, कैटेगरी के लिए कितनी है, और यहाँ पर ग्रेड दी गई है किस ग्रेड के लिए है। तो ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए, अगर बात करें तो टेक्निकल असिस्टेंट की है, मेंटेनेंस मैकेनिक, मैकेनिक की है, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर बेसिक कॉस्मेटोलॉजी की है, अगर बात करें क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर बेसिक कॉस्मेटोलॉजी की है। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी पोस्ट हैं, आप इसको जो है पढ़ लेंगे। तो यहाँ पर जितनी सारे पोस्ट की बात की जाए, यहाँ पर पोस्ट अगर बात करें तो यहाँ पर सत्ताईस, अगर बात करें तो इकतीस पोस्ट हैं, इकतीस पोस्ट के जो है आपके लिए इसकी वैकेंसी निकली है टोटल इकतीस पोस्ट के लिए। और टोटल बात करें तो यहाँ पर जो वर्कशॉप अटेंड अटेंडेंट है इसकी जो है ग्रेड उन्नीस सौ है, बाकी और सबकी ग्रेड बयालीस सौ है। और बात करें इस टोटल पोस्ट की, तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो जो कि है, जो यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो जो है आपका अगर कैटेगरी वाइज देखें तो ई डब्ल्यू एस के लिए बात करें टोटल पोस्ट की, यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया गया है आपको तो E W S, U R, O B C, S C, S T आप ऐसे देख लेंगे। तो ई डब्ल्यू एस के लिए देखिए अगर यहाँ पर बात करें तो टोटल पोस्ट कितनी है, ई डब्ल्यू एस के लिए अगर टोटल पोस्ट बात करें तो बत्तीस है, एक सौ चौबीस है जो इसके बगल में जो आपका कैटेगरी होगा ऐसे दिया गया है। और अगर बात करें टोटल की तो टोटल आप इसको जो है कर लेंगे तो ये टोटल वैकेंसी आपकी जो है जो है आपको पता चल जाएगी। बढ़ते हैं इसमें नोटिफिकेशन में आगे क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। तो आगे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई यहीं पर है दोस्तों आपका क्या कि आपका जो है कि इसमें क्या क्वालिफिकेशन आपको लगनी है। तो क्वालिफिकेशन की बात करें अगर दोस्तों तो यहाँ पर देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की गई है। तो यहाँ पर एजुके-, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बात करें तो आपका जो है क्या होना चाहिए, जो आपको डिप्लोमा किए होंगे वो क्या होगा, थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए mechanical engineering from a recognise university और बोर्ड इंस्टीट्यूशन से। और टू ईयर का क्या होना चाहिए, यहाँ पर देखिए एक्सपीरियंस लिखा गया है, और वो टू ईयर एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए, टीचिंग में होना चाहिए, या फिर आप कहीं पर कार्यशाला में वर्क करते रहें। डिप्लोमा वाले ध्यान से ध्यान सुन लें कि जो है आपका क्या टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर वर्कशॉप से कहीं आप कहीं पर काम किए हो कंपनी फैक्ट्री में, वो होना चाहिए। और उसके बाद नोट में दिया गया डिग्री और डिप्लोमा होल्डर जो है will have undergo only second semester of C I T S training. हाँ, it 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 they pass the direct test for semester within three years of appointment. तो क्या कह रहा है, अगर जो भी अपीयरिंग में है वो भी क्या कर सकते हैं, अगर उनके पास है तो भर सकते हैं, लेकिन आप जब पोस्ट पर आप अपॉइंटमेंट हो जाएंगे तो तीन साल के अंदर आपको क्या सी I T S क्या जो है डिग्री आपको वहां पर सबमिट करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब बात करें यहाँ पर एक्सपीरियंस की, तो आपको जो है क्या किया गया, आपको एक्सपीरियंस यहाँ पर एज मेंशन जो भी, जो भी आप वैकेंसी फिल, फिल करेंगे मेंशन किएगा उसको आपको फॉलो करना चाहिए। ठीक है, तो फॉलो कर, करते रहें। ठीक है, अब बढ़ते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बाद अगर बात करें दोस्तों, यहाँ पर अगर यहाँ पर देखिए ये किस पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की गई है, ये की गई है इंस्ट्रक्टर मिल, मिल राइट के लिए। ठीक है, मिल राइट के लिए जो है, मिल राइट के लिए जो है आपकी बात की गई है कि आपका क्या होना चाहिए, थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिकॉग्नाइज बोर्ड से। ठीक है, तो आपका ये जो है डिप्लोमा वालों के लिए जो है यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात की गई। बढ़ते नेक्स्ट आपका जो है, नेक्स्ट आपका यहाँ पर बात करें, नेक्स्ट आपका देखिए टीचिंग टेक्निकल असिस्टेंट के लिए दी गई, कितना, किसके लिए, टेक्निकल असिस्टेंट के लिए, टेक्निकल असिस्टेंट के लिए बात की गई है। और क्वालिफिकेशन की बात करें थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी बोर्ड से, वही टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वही डिग्री और डिप्लोमा वाले जो हैं सी I T S का क्या करेंगे, तीन साल के अंदर क्या करेंगे, आपका जो अपॉइंटमेंट जो है आपका वो आपका तीन साल के अंदर आपका जब अपॉइंटमेंट हो जाएगा, आप जब सीट पर आपको फिक्स हो जाएंगे, आपको नौकरी मिल जाएगी, तीन साल के अंदर आपको सी I T S की डिग्री वहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी। नेक्स्ट जो है आपका, नेक्स्ट है मेंटेनेंस मैकेनिक्स का। मेंटेनेंस मैकेनिक्स के लिए क्या होना चाहिए, इसमें भी three year diploma mechanical engineering से होना चाहिए। ठीक है, इसमें भी टू ईयर की एक्सपीरियंस होना चाहिए, डिग्री वही सेम यहाँ पर भी क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट अगर बात करें भैया, नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर की, क्या ये क्या है, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर बेसिक कॉस्मेटोलॉजी की। अगर बात करें इसके क्वालिफिकेशन की तो क्या होना चाहिए, टेंथ पास, ये आईटीआई वालों, आईटीआई आईटीआई, आईटीआई वालों के लिए है, आप ध्यान दीजिए, टेंथ पास होना चाहिए विद साइंस एंड मैथमेटिक्स, और क्या होना चाहिए, टेन प्लस टू क्या होना चाहिए, फ्रॉम रिकॉग्नाइज स्कूल बोर्ड से होना चाहिए। ठीक है, और बात करें इसके बाद क्या है, नेशनल स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए एन टी सी का या एस टी सी का, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये होना चाहिए, या तो आई टी आई आप समझ ही रहे हैं ये, उसके बाद ठीक है, और उसके बाद इसमें आगे दिया गया है कि ट्रेड होना आपका क्या हो जाए, from recognised institution with craft instructor training certificate, मतलब सी I T S होना चाहिए आपका, कॉस्मेटोलॉजी और हेयर क्या है, कॉस्मेटोलॉजी और हेयर, हेयर स्किन केयर से आपका क्या होना चाहिए, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर का ट्रेनिंग का वो होना चाहिए, क्या आपका सर्टिफिकेट CITS का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आगे बात आती है आपकी थ्री ईयर क्या होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग या वर्किंग में रिलीवेंट इंडस्ट्री में, ठीक है दोस्तों। और आपका एक नोट में यहाँ पर करके दिया गया पचास percent of total post post trade wise will be filled up by persons holding the professional qualification, ठीक है दोस्तों। तो ये आप इसको पढ़ लेंगे। जो है आप बात करें अगर आईटीआई वालों के लिए, तो जो यहाँ पर ट्रेड जो ट्रेड दी गई है वही ट्रेड वाले इसको भर सकते हैं। और उसको भरने के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका टेन प्लस होना चाहिए या फिर टेन प्लस टू होना चाहिए। उसके बाद में आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट जो है आपका होना चाहिए, अप्रेंटिसशिप का होना चाहिए। और यहाँ पर जो यहाँ पर मेंशन किए गए CITS का कोर्स आपका कंपलसरी है और उसके साथ तीन ईयर का आपका जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। यही जो क्वालिफिकेशन आपका जो है सभी के लिए लागू होगा। सभी जो ट्रेड है आपके, बात करें ट्रेड से जुड़े हुए सभी के लिए क्वालिफिकेशन यही होगा। जितनी भी वैकेंसी पोस्ट होंगी क्वालिफिकेशन स्टेटस आईटीआई वालों के लिए यही होगा। और बात करें डिप्लोमा वालों के लिए भैया, तो थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। और CITS की डिग्री अगर नहीं भी है उनके पास तो क्या करेंगे, तीन साल का सॉरी उनका दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए प्लस थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए। और जब वो वैकेंसी मतलब फॉर्म भरेंगे तब जो है उसको पेपर देने के बाद यदि उनका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन होने के तीन साल के अंदर उनको CITS का जो है कोर्स करके वो भी आपका सर्टिफिकेट जमा करना पड़ेगा। तो ये रही आपकी क्वालिफिकेशन डिग्री, डिप्लोमा और आईटीआई वालों के लिए। अब बढ़ते हैं जो आपका नेक्स्ट ट्रेड, नेक्स्ट जो है आपका वैकेंसी जो पोस्ट है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर बेसिक कॉस्मेटोलॉजी, इसमें भी है tenth pass business science and science and mathematics ten plus two system from recognise board. और इसमें भी दिया गया four year degree in mechanical technology beauty from recognise university. तो ये किसके लिए है, ये भैया दिया गया है डिग्री वालों के लिए। ना तो इसमें क्या कर सकते हैं, ना तो इसमें भर सकते हैं आईटीआई वाले, ना तो भर सकते हैं डिप्लोमा वाले, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपका वैकेंसी है। और अगर बात करें इसमें भी दिया गया है, अगर बात करें यहाँ पर और की बात करें, मैं दोस्तों यहाँ पर यही अकेले देखा, ये भर सकते हैं। उसके बाद और की बात करें तो और में भी है थ्री ईयर जो किसके पास डिप्लोमा है इस appropriate beauty and cultural cosmetology वो भर सकते हैं और उनको टू ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। वही सेम दिया गया CITS degree तीन साल के अंदर उनको जो है जमा करनी पड़ेगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट जो आपका है जो आपका पद है इसके लिए नेक्स्ट है आपका क्या, craft instructor mechanic motor vehicle. तो मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए क्या होना चाहिए, आपका आईटीआई होना चाहिए। क्या होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए और टेंथ प्लस साइंस से होना चाहिए, आपका टेंथ साइंस होना चाहिए, मैथ और साइंस से। और उसके बाद में आपका आईटीआई होना चाहिए आपका। फिर यहाँ पर अप्रेंटिसशिप टीचिंग एक्सपीरियंस आपका तीन थ्री ईयर का होना चाहिए और आपके पास CITS degree होनी चाहिए। ये ये सारी क्वालिफिकेशन हर जो पोस्ट के लिए है आईटीआई वालों के लिए सेम है। और जो क्वालिफिकेशन हमने डिप्लोमा और डिग्री वालों के लिए बताई हर पोस्ट के लिए जो है वो सेम है। तो दोस्तों वीडियो लंबी ना हो, आप जो है क्या करेंगे इसको पढ़ लेंगे। हम इसका जो है लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देंगे, दे देंगे, जो आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड करके जो है इसको पढ़ लेंगे। बाकी आप बढ़ते हैं नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट आपका है बात करें तो craft instructor draftsman, draftsman civil के लिए, तो ये आपका ये सब आईटीआई के लिए वैकेंसी है। आईटीआई जो किए हैं या फिर जो सीआईटीएस स्टेट से किए हैं वही इस फॉर्म को क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। और तीन ईयर का उनका एक्सपीरियंस होना चाहिए और क्या होना चाहिए, सीआईटीएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका भैया, नेक्स्ट आपका क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ड्राफ्टमैन सिविल वही सेम है आपका। बात करें नेक्स्ट आपका आता है, नेक्स्ट आप, आपका है यहाँ पर craft, craft instructor fitter. Fitter के लिए बात करें भैया, फिटर के लिए क्या करें, for N C N T C जो, जो भी इसको किए हैं। अगर बात करें यहाँ पर टेंथ, आप टेंथ पास हो साइंस और मैथमेटिक्स से, उसके बाद टेक्निकल की बात करें तो आप क्या करेंगे, नेशनल स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए। एंड अगर बात करें इसके बाद, इसके बाद आपका क्या होना चाहिए, थ्री ईयर क्या होना चाहिए, three year experience in teaching या फिर वर्किंग रिलेवेंट होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका हो गया फिटर के लिए भैया। अब बात करें फिटर के बाद इसमें और अगर बात करें तो इसका जो वैकेंसी आपको जो है दिया गया है पूरे आप पढ़ सकते हैं दोस्तों। अगर नेक्स्ट आपका आता है craft instructor elect craft craft instructor electrician के लिए बात किया गया है, इसमें भी वही सेम प्रोसेस है आईटीआई वाले के लिए वही सेम क्वालिफिकेशन। तो दोस्तों आप क्या करेंगे, इसको जो है पूरा पढ़ लेंगे क्योंकि ये बहुत लंबा है, तो इसको बहुत लंबा पढ़ने में वीडियो लंबी हो जाएगी। तो बढ़िए आप पोस्ट के बारे में क्वालिफिकेशन हमने बता दिया, आप पोस्ट के बारे में अपना देख लेंगे, जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे उस पोस्ट से आप क्या करेंगे, फॉर्म को फिलअप कर देंगे नौ तारीख को। बढ़ते हैं इसका जो नेक्स्ट आपका जो एडवर्टीजमेंट है, एडवर्टीजमेंट उसके तरफ बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बारे में आपको बता दें, अब यहाँ पर आता है नेक्स्ट एडवर्टीजमेंट की, यहाँ पर नेक्स्ट एडवर्टीजमेंट दिया गया है कि आपका eligibility criteria, electra electro eligibility criteria क्या है कि आपका जो द कैंडिडेट क्या होना चाहिए, मस्ट बी इंडियन होना चाहिए, candidate must be eligible in terms of age, educational qualification. जो इनका कहने का मतलब है कि जो इन्होंने टर्म्स एंड कंडीशन आपने अप्लाई मतलब अप्लाई किए फॉर्म के लिए, आपको जो एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए, वो सब क्या करना चाहिए, आप लोग उसको फॉलो करिए। हाउ टू अप्लाई, ये तो आप कोई ज़रूरी नहीं है आप लोग, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी एंड मोड, तो ये एप्लीकेशन फ़ी आपने देखा ही होगा, सौ रुपये है, मोड ऑनलाइन होगा, ठीक है दोस्तों। आप बात करें नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका आता है एग्जामिनेशन स्कीम। एग्जामिनेशन मतलब स्कीम क्या है इसका, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एग्जामिनेशन स्कीम क्या है और इसका जो है क्या कहते हैं सिलेबस क्या है। अगर बात करें सिलेबस की भैया, तो इसका सिलेबस क्या है आप देखिए, इसका वन टीयर होगा, एक ही टीयर में एग्जाम होगा, ठीक है दोस्तों। और एक तेईस टू इकतीस, इकतीस तेईस, मतलब कि एक तारीख जो है आपका तेईस दो हज़ार तेईस जो इसमें दिया गया पोस्ट कोड है ये, और एग्जामिनेशन कोड जो है आपका ये वन टी टी दिया गया है, और टाइम जो आपका एग्जाम होगा उसमें दो घंटे आपको मिलेंगे, दो सौ क्वेश्चन होंगे, टोटल मार्क्स आपके दो सौ होंगे, और टोटल मार्क्स डिस्क्रिप्टिव यानी इसका पता नहीं क्या है, यानी लिखा है तो नन ऑफ जो है इसमें, और ग्रैंड टोटल जो आपका मार्क्स होगा दो सौ नंबर होगा। अब बात करें सेक्शन ए जो है आपका, इसमें जो सेक्शन ए होगा उसका सिलेबस क्या होगा, तो एम सी क्यू वन इसमें दिया गया है आपका सिलेबस। एक सेकंड हम इसको थोड़ा जूम करके आपको पढ़ के बता देंगे। इसमें जो आपका दिया गया है, इसमें दिया गया है कि एम सी क्यू Of one marks each as per existing examination scheme. पहला होगा जर्नल अवेयरनेस होगा आपका, एग्जाम जर्नल इंटेलिजेंस मतलब अवेयरनेस मतलब जर्नल अवेयरनेस मतलब general science, GK GS, general intelligence and reasoning जो आपकी रीजनिंग होगी। तीसरा होगा अर्थमेटिकल नंबर एलिजिबिलिटी मतलब अर्थमेटिकल गणित होगी आपकी। फिर test of Hindi language, Hindi language भी होगा, कंप्रीहेंशन होगा, और test of English language and comprehension. मतलब इसमें आपके सिलेबस में क्या क्या पूछा जाएगा, जर्नल नॉन टेक्निकल की बात कर रहे हैं, नॉन टेक्निकल में आपके पूछा जाएगा जनरल अवेयरनेस, फिर रीजनिंग, उसके बाद में आपका अर्थमेटिकल गणित भी होगा, उसके बाद हिंदी लैंग्वेज भी होगी और इंग्लिश लैंग्वेज भी होगी। अब बात करें ये टोटल क्या होगा, ये टोटल ये क्या होगा, बीस मार्क के ईच होंगे, क्या होंगे, बीस मार्क के होंगे। अब बात करें आपके जो आपका सेक्शन बी होगा वो MCQ of one mark each होगा from the subject concern as the qualification prescribed for post. जो जिस पोस्ट के लिए आप क्या करेंगे, जिस पोस्ट के लिए आप, आप जो है क्या करेंगे, आप, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उस पोस्ट के लिए आपका क्या होगा, जैसे आप फिटर से करेंगे तो फिटर का आपका आएगा, वेल्डर करेंगे वेल्डर का आएगा, डिप्लोमा करेंगे तो डिप्लोमा का आपका थ्योरी आएगा, तो वो सौ क्वेश्चन सौ मार्क से होंगे। और बात करें यहाँ पर जो ये आपका यहाँ पर दिया गया है कि बीस मार्क्स ईच दिया गया है, आपके देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच सब्जेक्ट दिए गए नॉन टेक्निकल में, तो पांचों सब्जेक्ट्स में से क्या करेंगे, बीस बीस क्वेश्चन आएंगे, बीस बीस मार्क के आएंगे, ठीक है। तो सौ नंबर टेक्निकल होगा, सौ नंबर नॉन टेक्निकल होगा। तो भैया ये रहा आपका सिलेबस, सिलेबस आप समझ गए होंगे आशा करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके जो है आपका एज रिलैक्सेशन की, जो आपका इंपॉर्टेंट टर्म है एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं, ठीक है। एज रिलैक्सेशन क्या है, तो इसमें बात करें एज की भैया, तो एज की लिमिट इसमें दी गई है। तो एज रिलैक्सेशन जो एस सी एस टी वालों के लिए पाँच साल है, वो ओ बी सी के लिए तीन साल है, पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल, पंद्रह साल, तेरह साल जो आपकी एज रिलैक्सेशन दी है। तो आप जिससे आप एलिजिबल होंगे, जिस कैटेगरी से आप क्या करेंगे, आप उसको जो जा करके अपना देख लेंगे, ठीक है। और बात करें इसमें जो मैक्सिमम जर्नल रखी गई, general age relaxation, general age relaxation तीस साल रखी गई है, तीस ईयर रखी गई, जनरल एज रिलैक्सेशन तीस साल रखी गई। तो दोस्तों ये इसके रहे मुख्य मुख्य इंपॉर्टेंट जो टर्म हमने आप लोगों को बता दिए दोस्तों। अगर इसमें आपको और जानकारी जाननी है तो आप पूरे क्या करेंगे, एडवर्टीजमेंट को जो है पढ़ लेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए ऑफिशियल नोटिस दी गई है, तो ये आपका इसका क्या है पूरा मुख्य जो नोटिफिकेशन दी गई। तो दोस्तों इसका मेन मेन हमने आप लोगों को बता दिया कि एलिजिबिलिटी क्या है भैया इसकी, और इसमें जो है आपका इसका सिलेबस क्या है, और पोस्ट क्या है, ग्रेड क्या है, इसका सिलेबस के बाद में इसमें एज रिलैक्सेशन क्या है। तो आप लोग को अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। फॉर्म जो इसका नौ तारीख को भरा जाएगा, सभी लोगों को भरना है भैया, फॉर्म भर देना है क्योंकि ऐसी वैकेंसी बार बार नहीं आती है, ठीक है दोस्तों। तो आशा करते हैं आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आप लोगों के लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते हैं। आईटीआई और सीआईटीएस से जुड़ा हुआ है आपका ये चैनल है जिसपे आपको इन सब के बारे में सारी जानकारी प्रोवाइड की जाती है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे आपको किसी ऐसी और ही नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।